राजयक्ष्मा है जो कि घुटन देता है। ये घुटन कैसे फील होती है? अहिर रोग के साथ में जो नीचे राजयक्ष्मा है, पाप यक्ष्मा के साथ रुद्र है, इसकी हम बात पहले भी कर चुके हैं। रुद्र की और राजयक्ष्मा क्या है? ये घुटन देता है, सफोकेशन देता है, टीबी की बीमारी भी है ये। तो जब ये बैलेंस होते हैं सारे के सारे मिलकर, नॉर्थ वेस्ट जब बैलेंस होता है तो ऐसे लोग ये भूधर और मित्र इनके साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाते हैं। तो वर्ल्ड में जितने भी रिसोर्सेज हैं वो लोग मैत्री भाव में कनेक्ट होते हैं। इसको मॉडर्न लैंग्वेज में अगर हम ट्रांसलेट करें तो जो आपका आइडिया है, जो आपका स्टार्टअप है, उसके लिए भूधर और मित्र ये दोनों मिलकर वेंचर कैपिटलिस्ट बन जाते हैं और आपके प्रोजेक्ट में फंडिंग देते हैं। इससे वो जो बैंकिंग का जोन है, आज की भाषा में वेंचर कैपिटलिस्ट और स्टार्टअप्स के लिए एंजल फंडिंग या वीसी फंडिंग के रूप में फंक्शन करता है। तो स्टार्टअप वाले के साथ जब बात करनी है, इसी सीक्वेंस में करनी है कि व्हाट इज योर सॉल्यूशन, कैसे कस्टमर की नीड को आपने ट्रांसलेट किया है, आपने क्या विशेष बनाया है। फिर उसके बाद है कि क्या वो एक ट्रेंड सेटिंग चीज़ हो सकती है, क्या वो किसी रोग को, किसी रेस्टलेसनेस को ठीक करने वाला है, क्या वो किसी और एडिक्शन को रिजॉल्व करने वाला है, क्या वो कोई घुटन को दूर करने वाला है, क्या उसके सिस्टम वेल कंट्रोल्ड हैं। अगर आप स्टार्टअप इंडस्ट्री में किसी पिच को एनालाइज करेंगे तो उसमें यही एलिमेंट्स को पाएंगे। वास्तव में ये सारे के सारे जब बैलेंस होते हैं तो साउथ ईस्ट में अंतरिक्ष और अनिल का बेस तैयार होता है। है ना अजीब बात? पर जहां हवा नहीं है, ये वायु कौन सी है? ये वो वाली वायु नहीं है जो ईस्ट की वायु है, ये वात है, सतव की है। सतव की वो जो पॉजेसिवनेस में कन्वर्ट कर देती है, क्योंकि यहां से आकर जो आपका सतव एलिमेंट है वो यहां से वाटर में कन्वर्ट होना शुरू होता है। तो ये वो ट्रांजिशन का फेज है। तो जो एयर और वाटर वाले लोग होते हैं पर्सनैलिटी वाइज, उनमें हमेशा वो ट्रांसफॉर्मेशन का कीड़ा रहता है कि मैं और ज्ञान को पालूं, और ज्ञान को पालूं, और, और वो भावुकता बनी रहती है एयर वाटर वालों में, क्योंकि उनका जोन ये है तो वो घुटन को भी फेस करते हैं, कभी इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। ये वास्तव में सारे के सारे देवता उसी चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। अब जब ये बैलेंस हो जाते हैं तो अंतरिक्ष।
अंतरिक्ष क्या है? स्पेस। स्पेस क्या है? जो अग्नि को अपलिफ्ट करने में मदद करता है। अनिल क्या है? अनिल अग्नि है। मैंने कहा था कि अनल और इनल दोनों यहाँ पर कहे गए हैं, जबकि उनमें फर्क ज़्यादा नहीं है। वो वायु वो है जो अग्नि को पैदा करती है, जो अनिल है, और अनिल तो अनल जो है, और जो अनिल है वो तो है ही फायर का रिप्रेजेंटेटिव। और वो अंतरिक्ष तभी बैलेंस हो पाता है जब ये वाला जोन प्रॉपरली बैलेंस्ड हो। तो वास्तुशास्त्र के बहुत सारे ग्रंथों में यह लिखा हुआ है कि साउथ ईस्ट ईशान कोण और अग्नि कोण दोनों एक साथ ही बैलेंस करने चाहिए, और ये भी लिखा है कि इनके लेवल्स बराबर होने चाहिए, ये ऊपर नीचे होने पर ये दोनों के दोनों डिस्टर्ब हो जाते हैं। इसीलिए इन कोनों में जो वात रोग के मेजर लक्षण हैं वो हैं जॉइंट्स, मूवमेंट्स। तो यहाँ घुटने आते हैं वास्तु पुरुष के, और जब ये बैलेंस होते हैं, इम्बैलेंस होते हैं, तब घुटनों में दर्द होने की शिकायत होती है और विशेषकर अर्थराइटिस से जुड़ी समस्याएं होती हैं। इनको बैलेंस करने से घुटनों के दर्द भी ठीक हो जाते हैं, वात का मूवमेंट सही हो जाता है, जकड़न हट जाती है, घुटन हट जाती है, फिर अंतरिक्ष खुलता है और अग्नि प्रज्वलित होती है। अंतरिक्ष वास्तव में विष्णु का स्वरूप है और अग्नि लक्ष्मी का स्वरूप है। जब ये दोनों बैलेंस होते हैं इस सीक्वेंस में, तो सविता और सवित्र मन प्रकाशमान हो जाता है और जो सवित्र है वो जागृत हो जाता है। सवित्र क्या है? जो धन देता है, जो पैसा डिस्पर्स करता है, प्रेरणा देता है, हाथ उठाकर आदेश करता है कि अब आप ऐसा करिए। इस प्रकार से जब ये बैलेंस होते हैं इस फॉर्मेट में, तब सफलता की इक्वेशन दिखने लगती है, तभी सफलता मिलती है, अन्यथा नहीं। आपने एक एक देवता का स्वरूप समझा। अंतरिक्ष अगर इम्बैलेंस्ड होता है तो अग्नि प्रज्वलित नहीं हो पाती है। अनिल अगर इम्बैलेंस्ड होता है तो अग्नि में वो गुणवत्ता नहीं आ पाती है। अग्नि यानी कैश फ्लो। स्पेस बड़ा होगा, उसको हम कहते हैं बैंडविड्थ बड़ी होना। अगर बैंडविड्थ बड़ी होगी तभी तो चैनल बड़े होंगे ना कमाई के। तो अंतरिक्ष वो बैंडविड्थ को भी बड़ा करता है, पर उन दो को आपने नॉर्थ वेस्ट के जो ये मैंने सारे सेक्टर समझाए, इनको बैलेंस करने के बाद उसको बैलेंस करना है, तभी सफलता की सीढ़ियां बनती हैं, चढ़ता है व्यक्ति और जीवन में आगे बढ़ता है। यहाँ तक हमारा हुआ सफलता और पैसे की इक्वेशन देवताओं के साथ किस प्रकार से है। इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखना, कई बार देखना, रिलेट करते चले जाना, रिलेट होता चला जाएगा। जो भी व्यक्ति अपना प्रोडक्ट बना रहा है, क्या उस प्रोडक्ट में फायर है? प्रोडक्ट में फायर कैसे होती है? प्रोडक्ट में फायर कैसे होती है? एक देसी फोन बना हुआ है, घर में बना हुआ, और एक आईफोन है, आईफोन में फायर है। अब आप डिफरेंस समझ सकते हो। और बैंडविड्थ कितनी है, क्या कुछ पॉसिबिलिटीज हैं उस प्रोडक्ट को लेकर, वो अंतरिक्ष डिफाइन करता है। एक ही आइडिया के ढेर सारे बैंडविड्थ हो सकती है, वो अंतरिक्ष डिफाइन करता है, स्पेस डिफाइन करता है। स्पेस कौन सा? जो अग्नि को प्रज्वलित करता है। जितनी ज़्यादा बैंडविड्थ होगी उस प्रोडक्ट की, सर्विस की या आइडिया की, उतना ही ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है। आज हम इस सेशन को यहाँ पर विराम देते हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जिस मनोयोग से आप सीख रहे हो। मुझे पूरा भरोसा है कि वैदिक विद्याएं अब घर घर पहुंचेंगी और इस साथ को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वास्तव में मैं आपका धन्यवादी इसलिए हूं क्योंकि अब आपके माध्यम से हम सभी मिलकर वैदिक विद्याओं को घर घर पहुंचाएंगे और विशेषकर अपने बच्चों को ट्रेन करेंगे कि किस प्रकार से सही तरीके से सोचना है, how to think correctly and how to master your own life. शुभ रात्रि, नमस्कार।